Good morning students, class twelfth के सभी छात्रों का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज हम आ, कक्षा बारह की सप्लीमेंट्री बुक विस्टस का फिफ्थ चैप्टर स्टडी करने वाले हैं और फिफ्थ चैप्टर का नाम है should wizard hit mommy. क्या क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है, क्या विजर्ड मीन्स होता है मैजिशियन जादूगर, और हिट मीन्स प्रहार करना, और मम्मी मम्मी। क्या जादूगर को मम्मी पर प्रहार करना चाहिए? जॉन अपडाइक का ये लेसन है, इसको स्टार्ट करें उससे पूर्व मैं आपको बताना चाहूंगा कि विस्टस बुक से द टाइगर किंग लेसन की वीडियो मैं कंप्लीट कर चुका हूं। Journey to the end of the earth third chapter की वीडियो कंप्लीट कर चुका हूं। Six chapter on the face of it, इसकी वीडियो भी कंप्लीट हो गई है। Eighth chapter memories of childhood, ये सारी वीडियोस आपको मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में मिलेंगी, वहां से आप इन वीडियोस को देखें और अपने स्टडी को आप कंटिन्यू करें। आज की हमारी वीडियो में फिफ्थ चैप्टर को स्टडी करेंगे। तो विजर्ड जादूगर की ये कहानी है, बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही मज़ेदार ये कहानी है ये। चलिए बिफोर you read, इससे पहले कि हम आ, कहानी पढ़ना स्टार्ट करें, कुछ लाइनें यहाँ पे दी गई हैं, उन लाइनों को देखते हैं क्या कहती हैं ये लाइनें। Here is a story about the world view of a little child. यहां एक कहानी है संसार के प्रति दृष्टिकोण की, world view of a little child, एक छोटे बच्चे के संसार के प्रति दृष्टिकोण के बारे में ये कहानी है। And the difficult moral question she raises, और ये कहानी है उन प्रश्नों के बारे में, उन कठिन और नैतिकता वाले प्रश्नों के बारे में, सी रेजेस जिनको वो पूछती है ड्यूरिंग द स्टोरी सेशन, कहानी के सत्र के दौरान, विद हर फादर, अपने पिता से। तो ये कहानी एक छोटे बच्चे के बारे में, छोटे बच्चे के संसार के प्रति दृष्टिकोण के बारे में है और उसके द्वारा उठाए गए प्रश्नों को जो अपने पिता से पूछती है उनके बारे में ये कहानी है। तो थोड़ा सा मैं आपको कहानी के बारे में बताऊं। इस कहानी में जो कैरेक्टर है जैक, वो फादर का रोल अदा कर रहे हैं, जो उनकी बेटी है क्लेयर जैक की पत्नी और जो की मदर, जो लड़की है इसमें, और बॉबी ये जो का छोटा भाई है। तो यहाँ पे जैक कहानी सुनाता है जो को, और कहानी सुनाने का उसका मकसद है कि किसी भी तरह से जो को नींद आ जाए, दिन में उसे सुलाना चाहता है और अक्सर वो कहानियां सुनाता है। और ये कहानी एक रोजर स्कंक के बारे में है जिसमें से गंदी बदबू आती है और वो जादूगर से मिलता है और जादूगर से कहता है कि मुझे अच्छी, मुझ में से अच्छी खुशबू आनी चाहिए, और जादूगर थोड़ा जादू करता है और उसमें से अच्छी खुशबू आने लग जाती है। लेकिन स्कंक की जो मदर है वो उस खुशबू से आ, प्रसन्न नहीं है, वो जाती है जादूगर के पास और उससे कहती है कि वापस से इसमें से बदबू आ जानी चाहिए जैसी पहले आती थी। तो देखते हैं क्या कुछ होता है इस कहानी में, बहुत मजा आएगा आपको ये कहानी पढ़ते हुए। चलिए स्टार्ट करते हैं। In the evenings and for Saturday naps like today's. In the evenings हर शाम को, एंड फॉर सैटरडे नैप्स और शनिवार को नैप्स झपकी लेने के लिए। नैप्स होता है झपकी लेना, थोड़ी देर के लिए नींद ले लेना, दिन में जो हम लेते हैं नैप्स। तो in the evenings and for Saturday naps like today's, Jack told his daughter Jo a story out of his head. In the evenings शाम को भी, एंड फॉर सैटरडेज और शनिवार को, फॉर सैटरडे नैप्स शनिवार को दोपहर में सुलाने के लिए, लाइक टुडेज जैसा कि आज वो कर रहा है, Jack told his daughter, Jack अपनी बेटी को कहानी कहता था, जो जो उसकी बेटी का नाम जो था, अ स्टोरी एक कहानी कहता था, आउट ऑफ his head अपने दिमाग से गढ़ करके मनगढ़ंत कहानी अपनी बेटी के लिए सुनाता था सुलाने के लिए, हर शाम को और अक्सर शनिवार को दिन में उसे सुलाने के लिए। This custom began when she was two, ये रिवाज प्रारंभ हुआ था, कहानी सुनाने की जो प्रथा है ये प्रारंभ हुई थी when she was two, जब जो दो वर्ष की थी। Was itself now nearly two years old, और अब ये जो रिवाज है, ये रिवाज कहानी सुनाने का रिवाज, ये भी अपने आप में दो साल पुराना हो गया था। And his head felt empty, और उसके जो पिता का जो सिर था, मस्तिष्क था, वो कहानियों से खाली हो गया था। अब उसके दिमाग में कुछ कहानियां थी ही नहीं, क्योंकि हम समझ सकते हैं कि जब वो दो साल की थी तब से कहानी सुना रहा है, और अब इस प्रथा को कहानी कहने को भी दो साल हो गए, तो आ, लगातार वो चार दो साल से कहानियां सुना रहा है वो।
Each new story was a slight variation of a basic tale. प्रत्येक उसकी जो नई कहानी होती थी वॉज अ स्लाइट वेरिएशन, वो थोड़ी सी, स्लाइट मीन्स हल्की सी और वेरिएशन हल्की सी वो अलग होती थी ऑफ अ बेसिक टेल, जो मुख्य कहानी उसने सुनाई थी कभी, बेसिक जो मूल कहानी उसने सुनाई थी कभी जैक ने, उस मूल कहानी से थोड़ी अलग ही होती थी, थोड़ी सी अलग होती थी प्रत्येक नई कहानी। और वो मूल कहानी देखिए किसके बारे में थी, अ स्मॉल क्रीचर, एक छोटे से प्राणी के बारे में, यूजुअली नेम्ड रोजर, जिसका नाम सामान्यतः रोजर ही होता था। तो वो रोजर की कहानियां सुनाया करता था। कभी उसके साथ जोड़ देता था रोजर फिश, कभी रोजर फिश जोड़ देता था उसके साथ जिसकी कहानी सुनाता, रोजर स्क्विरल, रोजर गिलहरी जोड़ देता उसके साथ, रोजर चिपमंक, ये भी एक गिलहरी है, अमेरिकन, अमेरिका में पाई जाती है, रोजर चिपमंक, रोजर चिपमंक की कहानी सुना देता। तो एक ही कैरेक्टर होता, उसमें पीछे जोड़ देता या तो फिश या स्क्विरल या चिपमंक। हैड सम प्रॉब्लम, इनको कोई समस्या होती थी इस पात्र को, एंड बैंट विद it, और इस समस्या को वो लेकर के जाते थे to the wise old owl, एक वृद्ध बूढ़े से और बुद्धिमान उल्लू के पास अपनी समस्या को लेके जाते थे। The owl told him to go to the wizard, और वो उल्लू उन रोजर को बताता था कि तुम जादूगर के पास जाओ। And the wizard performed a magic spell that solve the problem, और जो विजर्ड, जो जादूगर था, परफॉर्म्ड अ मैजिक स्पेल, वो मंत्रोच्चारण करता था, तंत्र मंत्र करता था, दैट सॉल्व द प्रॉब्लम, और उससे वो कहा जो समस्या होती थी रोजर की उसका हल हो जाता था। तो लगभग यही कहानी प्रत्येक कहानी में यही वो सुनाता रहता था कि किसी रोजर फिश को या रोजर स्क्विरल को या रोजर चिपमंक को कोई ना कोई समस्या होती, इस समस्या को लेकर वो आउल के पास जाते और आउल उससे कहता था कि तुम जाओ जादूगर के पास, और जादूगर उस समस्या का समाधान कर देता जादुई प्रभाव से। तो अक्सर यही इसी प्रकार की कहानी वो सुनाता था। डिमांडिंग इन पेमेंट, और डिमांडिंग वो मांग करता था फिर वो जादूगर पेमेंट भुगतान की, जब समस्या को सुलझा दिया करता था तो वो क्या करता, demanding in payment a number of pennies greater than the number that Roger creature had. Demanding वो मांग करता इन पेमेंट भुगतान के लिए अ नंबर ऑफ पेनीज, बहुत सारे सिक्के, पेनीज यहां पे कॉइन्स, बहुत सारे सिक्के मांगता वो, ग्रेटर देन उससे ज्यादा, the number that Roger creature had, जितना रोजर प्राणी के पास सिक्के होते थे उससे ज्यादा पैसे मांगता था।
जादूगर समस्या के समाधान के लिए। But in the same breath directing the animal to a place where the extra pennies could be found. But in the same breath, लेकिन जिस सांस से वो पैसे माँगता था, जिस तरीके से वो पैसे माँगता था, उसी सांस में वो क्या करता था, इन सेम ब्रीथ, उसी सांस में डायरेक्टिंग द एनिमल, वो उस जानवर को निर्देशित करता टू अ प्लेस, एक स्थान के लिए, where the extra pennies could be found, जहाँ पे अतिरिक्त सिक्के उसको मिल सकें। तो यदि उस जानवर के पास कम पैसे होते थे तो विजर्ड उसको उस स्थान की ओर भेजता जहाँ पे उसको अतिरिक्त पैसे मिल सकें। Then Roger was so happy he played many games with other creature and went home to his mother just in time to hear the train whistle that brought his daddy home from Boston. Then फिर क्या होता, Roger was so happy, Roger खुश हो जाता क्योंकि उसकी समस्या का समाधान हो जाता जादूगर के पास जाकर के। ही प्लेड मैनी गेम्स, फिर बहुत सारे वो खेल खेलता था रोजर, विद अदर क्रीचर्स, दूसरे प्राणियों के साथ में, and went home to his mother, अपनी मां के पास फिर घर चला जाता, जस्ट इन टाइम, समय रहते हुए, to hear the train whistle, और वो ट्रेन की सीटी की आवाज सुनता, दैट ब्रॉट हिज डैडी, जो ट्रेन में उसके डैडी आ रहे होते, होम, घर के लिए, फ्रॉम बोस्टन, बोस्टन से जो उसके फादर घर आ रहे होते, उस ट्रेन की सीटी की आवाज वो समय रहते हुए घर जाकर के सुनता। तो ये एक बेसिक स्टोरी है, मूल कहानी है जिस कहानी को वो कहता रहता था। तो आपको पता लगा होगा यहां तक कि जो मूल कहानी है Roger fish, Roger squirrel, Roger chipmunk, इन कैरेक्टर्स के बारे में होती। और ये रोजर तो जुड़ा ही जुड़ा ही हुआ था, फिश जोड़ देता उसमें या चिपमंक जोड़ देता, और रोजर को कोई समस्या होती, रोजर उस समस्या को लेकर कहाँ जाता, आउल के पास। आउल उसे कहाँ भेज देता था, जादूगर के पास। जादूगर क्या करता था, जादूगर कुछ जादुई तंत्र मंत्र करता, उसकी समस्या का समाधान कर देता रोजर की समस्या का। फिर क्या होता कि जादूगर उससे पैसे माँगता कि पैसे दो, और इतने पैसे माँगता जितने कि इसका रोजर के पास होते ही नहीं थे। फिर जादूगर खुद ही उसको वो स्थान बताता जहाँ से उसको अतिरिक्त पैसा मिल जाए, और फिर रोजर अपने दोस्तों के साथ खेलता और समय रहते हुए अपनी माँ के पास आ जाता और उस ट्रेन की आवाज को सुनता जिसमें बोस्टन से, बोस्टन शहर से उसके पिता घर लौट रहे होते। तो ये हमारी बेसिक स्टोरी है जो जैक जो को सुनाता रहता था। अब इसमें थोड़ा बहुत बदलाव वो करता, स्लाइट वेरिएशन, थोड़ा बहुत बदलाव करता, अदरवाइज यही कहानी वो बार बार से रिपीट करके सुनाता रहता, जिसमें आउल, विजर्ड और रोजर, ये तीन उसकी कहानी के मुख्य पात्र हैं। रोजर जिसको समस्या होती है, आउल जो उसे सलाह देता है, और विजर्ड जादूगर जो उसको समस्या का समाधान करता है। Jack Described their supper, Jack अपनी कहानी में उनके रात्रि के भोजन का वर्णन करता कि रोजर घर आके किस तरह से भोजन करता। Described their supper and the story was over, और फिर कहानी खत्म हो जाती थी। तो ये मूल कहानी थी जिसको वो कहता रहता था। Working his way through this scheme was specially fatiguing on Saturday. इस योजना के तहत, स्कीम मीन्स योजना, इस योजना के तहत काम करना, working, working his way through this scheme, इस योजना के तहत काम करना वॉज स्पेशली फैटिगाइंग, ये विशेष रूप से थका देने वाला था। ऑन सैटरडे, शनिवार को, शनिवार को उसकी ये योजना कामयाब नहीं होती थी, थक जाता था वो कहानी कहते कहते। ऐसा क्यों था? Because Jo never fell asleep in naps anymore, क्योंकि जो को, जो उसकी बेटी थी उसको नींद आती ही नहीं थी, झपकी आती ही नहीं थी शनिवार को दिन में। तो नैप्स मीन्स झपकी लेना, नींद लेना, उसको नींद आती ही नहीं थी, झपकी आती ही नहीं थी। And knowing this made the rite seem futile, ये सबको जानकर उसको ऐसा लगता कि जो उसका राइट है, जो उसका कार्यक्रम है कहानी सुनाने का, सीम फ्यूटाइल, वो उसको फ्यूटाइल मीन्स निरर्थक, व्यर्थ प्रतीत होता कि जो शनिवार को झपकी नहीं लेती थी कहानी सुनते हुए, सोती नहीं थी, तो उसका जो ये, उसको ये अपना राइट, उसको जो ये कार्यक्रम लगता वो उसको निरर्थक लगता था कहानी सुनाने का। The little girl not so little any more, वो छोटी लड़की इतनी भी छोटी नहीं थी। The bumps her feet made under the covers were half way down the bed. The bumps, bump, bumps means गड्ढे, बम्प्स हर फीट मेड, गड्ढे जो उसके पैरों से बनते थे, अंडर द कवर्स, चद्दर के नीचे जो मैट्रेस होता था, उस मैट्रेस पर जो गड्ढे बनाती थी अपने पैरों से, were half way down the bed, बिस्तर पर आधा पिचका दिया करती थी वो गद्दों को। तो इतनी छोटी लड़की नहीं थी जैक, इतनी छोटी नहीं थी, वो अपने पैरों से गद्दे को, गद्दे पर गड्ढे बम्प्स बना दिया करती थी और हाफ वे आधा आधा पिचका दिया करती थी वो उसे। Their big double bed that they let her be in for naps, उनका बड़ा सा वो डबल बेड जिस पर वो सोने दिया करते थे उसको, जो को, शनिवार को दोपहर में। And when she was sick, और जब जो बीमार होती थी तब उसे डबल बेड पर सोने दिया करते थे। हैड एट लास्ट अरेंज्ड हरसेल्फ, अंत में उसने अपने आप को व्यवस्थित किया And from the way her fat face deep in the pillow shone in the sunlight sifting through the drawn shades, it did not seem fantastic that some magic would occur and she would take her nap like an infant of two. Had at least arranged herself. अंततः उसने अपने आप को बिस्तर पर व्यवस्थित किया जो ने। एंड फ्रॉम द वे, और जिस तरीके से हर फैट फेस, उसका मोटा सा चेहरा, डीप इन द पिलो, तकिए में अंदर तक धसा हुआ था, शोन, वो दिखाई दिया, उसका चेहरा चमका दिखाई दिया, इन द सनलाइट, सूर्य की रोशनी में, सिफ्टिंग थ्रू, जो सूर्य की रोशनी आ रही थी, थ्रू द ड्रॉन शेड्स, जो पर्दे खिंचे हुए थे घर की दीवारों पे या खिड़कियों पर, उन पर्दों में होकर के सूर्य की रोशनी आ रही थी और उस सूर्य की रोशनी में उसका चेहरा चमक रहा था। It did not seem fantastic, इसकी कल्पना ही नहीं प्रतीत हो रही थी, that some magic would occur, कि कोई जादू का प्रभाव घटित होगा, and she would take her nap, और वो सो जाएगी, like an infant of two, एक दो साल के बच्चे के जैसे। तो ऐसी कल्पना ही नहीं हो पा रही थी, जिस तरह से वो लेटी हुई थी, जिस तरह से वो प्रतिक्रिया कर रही थी बिस्तर पे, तो उससे लग ही नहीं रहा था कि वो आ, सो जाएगी कहानी सुनते सुनते। Her brother Bobby was two, उसका भाई बॉबी दो साल का था, and already asleep with his bottle, अपनी दूध की बोतल लेकर के वो पहले ही सो गया था। जैक आस्क्ड, जैक ने पूछा फिर, who shall the story be about today, आज किसके बारे में होगी कहानी। तो आज अब शनिवार को वो, वो लड़की सो नहीं पा रही है जो, तो वो पूछ रहा है who shall, who means कौन, कैरेक्टर कौन होगा, who shall the story be about today, कि आज कहानी किसके बारे में होगी। और आपको पता है किसके बारे में होगी कहानी, हमने पहले ही जान लिया, रोजर के बारे में होगी। रोजर जिसको समस्या होगी, कहां जाएगा वो? आउल, उल्लू के पास जाएगा, और उसकी समस्या का समाधान कौन करेगा? विजर्ड, जादूगर करेगा उसकी समस्या का समाधान। तो उसने पूछा आज कहानी किसके बारे में होगी, और ये देखिए किसके बारे में हुई, रोजर। जो स्क्वीज्ड हर आईज, जो ने अपनी आंखें बंद करते हुए, स्क्वीज्ड, जो ने अपनी आंखें दबा करके, अपनी आंखें बंद करके जोर से, स्क्वीज, जोर से भींच करके, सट, बंद कर लिया, एंड स्माइल्ड, और वो मुस्कुराई, to be thinking, she was thinking, कि वो सोच रही थी, उसको ऐसा लगे, उसने ऐसा दिखाया कि उसके पिता सोचे कि वो सोच रही थी। तो जो ने खुद ही कह दिया रोजर के बारे में होगी। जैसे उसके फादर ने पूछा कि who shall the story be about today, कि आज कहानी किसके बारे में होगी, तो जो को पता था, उसकी बेटी को पता था कि उसकी कहानी का पात्र कौन होने वाला है, रोजर होने वाला है।
हर आईज ओपन, उसकी आंखें खुली। हर मदर्स ब्लू, उसकी माँ परेशान थी कि वो सो नहीं पा रही थी और उसकी माँ काम में लगी हुई है। आपको माल, आगे मालूम पड़ेगा कहानी में कि उसकी माँ बिजी थी काम में और वो चाह रही थी कि जैक आकर उसका सहयोग करे, तो उसकी माँ परेशान थी। स्कंक, शी सैड फर्मली, उसने दृढ़ता से कहा कि आज की कहानी का होगा हमारा कैरेक्टर रोजर स्कंक, स्कंक होगा आज की कहानी का कैरेक्टर। अ न्यू एनिमल, एक नया जानवर। They must talk about skunks at nursery school. छोटे बच्चों ने स्कंक के बारे में पढ़ लिया होगा अपनी नर्सरी की कक्षाओं में। Having a fresh hero momentarily stirred Jack to creative enthusiasm. Having a fresh hero, एक नया हीरो पाकर के मोमेंटरीली क्षण भर के लिए, स्टर्ड जैक, जैक थोड़ा उत्तेज सक्रिय हुआ, उत्तेजित सा हुआ। एक नया हीरो मिला जैक को, क्योंकि अभी तक वो Roger fish, Roger squirrel, Roger chipmunk की कहानी सुनाता था, आज उसको मिला है रोजर स्कंक। उसकी बेटी ने बताया। टू क्रिएटिव एंथुजियाज्म, तो उसकी जो रचना थी, कहानी सुनाने की जो क्रिएटिविटी, वो एंथुजियाज्म उत्साहित हो गई। उसकी रचना, कहानी को रचने की जो कल्पना थी वो उसकी सक्रिय हो गई उत्साहित ढंग से। ऑल राइट ही सेड, उसने कहा ठीक है, आज स्कंक की कहानी सुनते हैं। वंस अपॉन अ टाइम, एक समय की बात है, in the deep dark woods there was a tiny little creature by the name of Roger Skunk. एक समय की बात है, in the deep dark woods, गहरे काले जंगलों में, there was a tiny little creature, एक छोटा सा प्राणी था, by the name of Roger Skunk, जिसका नाम था Roger Skunk. And he smelled very bad, और उसमें से बहुत बुरी बदबू आती थी। यस जो सैड, जो ने कहा हाँ। He smelled so bad that none of the other little woodland creature would play with him. उसमें से इतनी बुरी बदबू आती थी, ही स्मेल्ड सो बैड, इतनी बुरी बदबू आती थी, that none of the other little woodland creatures, कि कोई भी जंगल का दूसरा प्राणी, वुड प्ले विद हिम, कोई उसके साथ नहीं खेलता था रोजर स्कंक के साथ में, क्योंकि उसमें से बहुत बुरी बदबू आती थी। Joe looked at him solemnly, जो ने अपने पिता की तरफ गंभीरता से देखा। शी हैडंट फोरसीन दिस, उसने इस कहानी के बारे में तो सोचा ही नहीं था कि ऐसी भी कहानी सुनाएंगे उसके पिता। Whenever He would go out to play, जब कभी वो खेलने के लिए जाता था, जैक कंटिन्यूड, जैक ने अपनी कहानी को कंटिन्यू किया कि जब कभी वो खेलने के लिए जाता था, whenever he would go out to play, Jack continued with zest, पूरे उत्साह के साथ उसने अपनी कहानी को कहना शुरू किया। रिमेम्बरिंग सर्टेन ह्यूमिलिएशंस, उसने याद किया उन ह्यूमिलिएशंस, उस बेइज्जती को, ऑफ हिज ओन चाइल्डहुड, अपने खुद के बचपन की बेइज्जती को भी याद करते हुए उसने महसूस, उसने उत्साह के साथ कहानी को कहना शुरू रखा। All of the other tiny animals would cry, oh, oh, here comes Roger Stinky Skunk. दूसरे बच्चे, जो दूसरे जानवर, छोटे छोटे जानवर, वो चीख पड़ते थे, ओह, ओ, अरे देखो, here comes Roger Stinky Skunk, कि यहां बदबूदार स्कंक आ रहा है। And they would run away, और वो छोटे जानवर भाग जाते थे। And Roger Skunk would stand there all alone, और रोजर स्कंक वहां अकेला खड़ा रह जाता था। And two little round tears would fall from his eyes, और उसकी आंखों से दो आंसू, गोल गोल आंसू निकल पड़ते थे। ये देखकर कि कोई उसके साथ नहीं खेलता था, बदबू की वजह से सभी भाग जाते थे। तो two little round tears would fall from his eyes, दो मोटे मोटे गोल गोल आंसू उसकी आंखों से निकल पड़ते थे। The corners of the Joe's mouth dropped down and her lower lip bent forward as he traced with a finger along the side of her nose the course of one of Roger's skunk's tears. The corners of Joe's mouth, जो के मुंह के कोने ड्रॉप्ड डाउन, नीचे लटक गए थे, and her lower lip bent forward, और उसका नीचे वाला जो होठ आगे की ओर मुड़कर झुक गया था। एज ही ट्रेस्ड, जैसे ही उसके पिता ने ट्रेस किया, निशान बनाए, विद अ फोर फिंगर, अपनी पहली उंगली से, along the side of her nose, जो के नाक के दोनों ओर उंगलियों से जैसे ही निशान बनाए, द कोर्स ऑफ, और रास्ता बताया उसने, one of Roger Skunk's tears, कि रोजर स्कंक के आंसू ऐसे बहे थे यहां होकर के। तो उसने अपनी उंगली से और जो के आंखों के नीचे उसने निशान बनाकर बताए कि इस तरह से उसके मोटे मोटे आंसू बहते थे। Won't he see the owl, क्या वो उल्लू से नहीं मिलेगा? She asked in a high and faintly roughened voice, उसने ये पूछा ऊंची और धीमी सी कर्कश आवाज में, रफन कर्कश आवाज में उसने अपने पिता से पूछा कि क्या वो अब उल्लू से नहीं मिलेगा। तो आपको पता है कि किसी को समस्या होती रोजर को तो वो किसके पास जाता? आउल के पास।
Sitting on the bed beside her, उसके बगल में बैठे हुए, क्योंकि वो पिता उसके बगल में बैठता था। Sitting on the bed beside her, उसकी बगल में बैठे हुए, जो की बगल में बैठे हुए, जैक फेल्ट, जैक ने महसूस किया, the covers tug as her legs switched tensely, कि उसने महसूस किया कि जो चद्दर था, ब्लैंकेट जो बिस्तर पे बिछा हुआ था, कवर्स टग, वो चद्दर खिंचा, एज हर लेग स्विच्ड, जैसे ही उसके पैर हिले, उसकी बेटी के पैर हिले, टेंसली घबरा करके या तनाव में उसने अपने पैरों को हिलाया कि, और पूछा कि क्या वो अब उल्लू के पास नहीं जाएगा, उसमें से बदबू आती थी तो। He was pleased with this, वो इस सारी चीज से खुश था। He was he was pleased with this moment, इस क्षण वो खुश था। He was telling her something true, वो उसको कुछ सच्ची कहानी, कुछ वास्तविक कहानी कह रहा था, तो इससे वो थोड़ा सा खुश हुआ। समथिंग शी मस्ट नो, कुछ ऐसी कहानी जिसके बारे में जो को जानना चाहिए। And had no wish to hurry on, और उसकी कोई जल्दी, कोई इच्छा नहीं थी कि वो जल्दी इस कहानी को खत्म करे। बट लेकिन downstairs a chair scraped and he realised he must get down to help Clare paint the living room woodwork. But downstairs, लेकिन नीचे, downstair a chair scraped, एक कुर्सी की आवाज आई, एंड ही रियलाइज्ड, और उसने महसूस किया, ही मस्ट गेट डाउन, उसे नीचे जाना चाहिए, टू हेल्प क्लेयर, क्लेयर की मदद के लिए। क्लेयर जो कि जो की माता, मदर है और जैक की पत्नी है। पेंट द लिविंग रूम, जो कि पेंट कर रही थी लिविंग रूम वुडवर्क। वुडवर्क लकड़ी के जो साजो सामान थे, फर्नीचर था या दरवाजे थे या खिड़कियां थी, उनका पेंट करने में लगी हुई थी क्लेयर। तो जैक को लगा कि मुझे जाना चाहिए और उसकी मदद करनी चाहिए जाकर के। Well, he walked along very sadly and came to a very big tree. ठीक है, ही वॉक्ड अलोंग, जो रोजर था वो चल के गया, वेरी सैडली, बड़ा दुखी होकर के, and came to a very big tree, और एक बड़े से पेड़ के पास आया। And in the tip top of the tree was an enormous wise old owl. And in the tip top, tip top means कोटर, ये रहा कोटर, जो एक खोखला सा होता है पेड़ में, उस कोटर जहां पे पक्षी रहता है। तो in the tip top of the tree, पेड़ के खोखले वाले हिस्से में, was an enormous wise old owl, एक बूढ़ा सा और एनॉर्मस बड़ा सा बुद्धिमान आउल था, बुद्धिमान उल्लू था, उसके पास वो आया। गुड, अच्छा, mister owl, Roger Skunk said, Roger Skunk बोला उससे, उल्लू से, all the other little animals run away from me because I smell so bad, कि सारे जानवर मुझसे दूर भाग जाते हैं क्योंकि मुझ में से बदबू आती है। So you do, the owl said, उल्लू ने कहा हाँ आती है तुम में से, वेरी वेरी बैड, बहुत बहुत बुरी बदबू आती है। What can I do, Roger Skunk said, मैं क्या कर सकता हूं, रोजर स्कंक बोला। And he cried very hard, और जोर जोर से रोने लगा, जोर जोर से चीखने लगा वो, मैं क्या कर सकता हूं इसमें से अगर बदबू आती है। The wizard, the wizard, जादूगर जादूगर। The wizard, the wizard, Jo shouted, जो चिल्लाई जादूगर जादूगर, क्योंकि जो को मालूम था कि अभी उल्लू किसके पास जाने की कहेगा, रोजर से जादूगर के पास जाने की कहेगा। एंड सेट राइट अप, और बैठ गई वो बिस्तर पे। And a little golden book spilled from the bed, और एक सुनहरी सी पुस्तक रखी थी वो उस बिस्तर पर से गिर गई जैसे ही वो बैठी थी। Now Jo, daddy is telling the story, daddy कहानी कह रहे हैं कि डैडी ये कहानी कह रहे हैं। Do you want to tell daddy the story, क्या तुम डैडी को कहानी सुनाना चाहती हो? तुम आगे आगे से बोल रही हो कि जादूगर के पास जाओ, जादूगर के पास जाओ, तो क्या तुम डैडी को कहानी सुनाना चाहती हो? नो, नहीं, यू मी, तुम मुझे सुनाओ, उसने अपने पिता से कह दिया जो ने। Then lie down and be sleepy, तो फिर लेट जाओ, एंड बी स्लीपी, और सोने की कोशिश करो। Her head relapsed on to the pillow, उसने अपना जो सिर था रिलैप्स्ड वापस से रख लिया, into on to the pillow, तकिए के ऊपर। एंड she said, और बोली, आउट ऑफ your head, अपने मन से, अपने दिमाग से कहानी सुनाओ तुम। वेल, ठीक है। The owl thought and thought, उल्लू ने सोचा और सोचा। एट लास्ट ही सेड, और अंत में वो बोला, why don't you go to see the wizard, तुम विजर्ड से क्यों नहीं मिलते हो, जादूगर से क्यों नहीं मिलते हो? उल्लू से कहा, उस, उल्लू ने कहा उससे, रोजर स्कंक से। डैडी, तो फिर देखिए यहां पे जो की प्रतिक्रिया आई है, डैडी क्या, तो मैंने भी तो यही कहा था। व्हाट, क्या, आर मैजिक स्पेल्स रियल, तो जो ने पूछा कि जो तंत्र मंत्र होते हैं, मैजिक स्पेल्स, तंत्र मंत्र होते हैं, वो वास्तविक होते हैं क्या? आर मैजिक स्पेल्स रियल, क्या तंत्र मंत्र वास्तविक होते हैं? This was a new phase, ये एक नया स्तर था, ये एक नई अवस्था थी। Just this last month a reality phase, पिछले ही महीने ये वास्तविकता की अवस्था थी, पिछले ही महीने उसको सुनाया था इसके बारे में।
When he told her spiders eat bugs, जब जैक ने सुनाया था उसको कि जो मकड़ियां होती हैं वो बग्स, छोटे छोटे कीटों को खा जाती हैं। She turned to her mother, वो अपनी माँ के पास गई, एंड आस्क्ड, और उसने पूछा, do they really, क्या वो वास्तव में जो मकड़ियां होती हैं छोटी छोटी बग्स को खा जाती हैं? And when Clare told her God was in the sky and all around them, और जब क्लेयर ने, उसकी माँ ने उसको बताया कि भगवान आकाश में रहते हैं, एंड ऑल अराउंड देम, और हम सभी के चारों ओर हैं वो भगवान। She turned to her father and insisted, वो अपने फादर के पास गई और उसने जोर दिया, with a sly yet eager smile, एक उत्सुक और स्लाई, स्लाई मीन्स चतुरतापूर्ण, विद अ स्लाई एक चतुर चतुराई वाली ढंग से, येट ईगर स्माइल लेकिन उत्सुकता वाली मुस्कान से, इज ही रियली, क्या भगवान वास्तव में होते हैं हमारे चारों ओर? They are real in stories, की कहानियों में तो वास्तविक होते ही हैं। जैक आंसर्ड कर्टली, जैक ने संक्षिप्तता से जवाब दिया, कहानियों में तो वास्तविक होते हैं ये सारी चीजें। She had made him miss a bit in the narrative, she had made him, उस लड़की ने उसको भुला दिया, a bit in the narrative, अपनी कहानी में से थोड़े से हिस्से को वो भूल गया कि वो बीच, क्योंकि वो बीच में बात करने लग गई थी जो उससे। The owl said go through the dark woods, उल्लू ने कहा उससे कि अंधेरे जंगलों में होकर के जाओ, under the apple tree trees, सेबों के पेड़ों के नीचे होके जाओ, इनटू द स्वैम्प, दलदल में होकर के जाओ, ओवर द क्रिक, क्रिक के ऊपर होके जाओ। What is a creek, जो ने बीच में पूछा क्रिक क्या होता है, किसको कहते हैं क्रिक। ये वाला पेज और पढ़ेंगे हम, इसके बाद पार्ट टू में मिलेंगे। ये वाला पेज कंप्लीट कर लेते हैं, आधा चैप्टर हो जाएगा। अ लिटिल रिवर, क्रिक का मतलब होता है एक छोटी सी नदी। ओवर द क्रिक, नदी के ऊपर से जाओ। And there will be the wizard's house, फिर तुमको जादूगर का घर मिलेगा। And that's the way Roger Skunk went, और इसी तरीके से रोजर स्कंक गया। And pretty soon he came to a little white house, और बहुत जल्द ही वो एक छोटे से सफेद मकान घर के पास आ गया। And he rapped on the door, और आकर के उसने दरवाजे पर रैप्ड, रैप्ड मीन्स खटखटाया दरवाजे को। Jack rapped on the window sill, खिड़की की जो चौखट होती है सिल, उसको भी उसने खटखटाया। And under the covers Joe's tall figures clenched in an infantile thrill. And under the covers, और जो चद्दर ओढ़ करके, जो कंबल ओढ़ रखा था जो ने उस कंबल में क्या हुआ देखिए, under the covers Joe's tall figure, जो की जो लंबी सी आकृति थी जो कहानी सुन रही थी, क्लेंच्ड, वो सिमट गई, सिकुड़ गई। इन एन इन्फेंटाइल थ्रिल, जैसे छोटे से बच्चे को उत्तेजना हो जाती है, थ्रिल, रोमांच हो जाता है। इन्फेंटाइल मीन्स शैशव, जिस तरह से एक छोटे बच्चे को उत्तेजना रोमांच हो जाता है, उससे सिकुड़ जाता है बच्चा, ऐसे ही वो जादूगर का जब घर आया उस कहानी में तो उसको सुन करके वो सिमट गई। And then a tiny little old man came out, फिर एक छोटा सा वृद्ध आदमी निकल करके बाहर आया। With a long white beard and pointed blue hat, उसने एक लंबी सी सफेद दाढ़ी और पॉइंटेड ब्लू हैट, नीले रंग की नुकीली टोपी पहन रखी थी उसने। एंड सैड, और वो आकर के कहा, ई अरे, मतलब वो आ, गुस्सा करते हुए बोला, what this, ये क्या है? व्हाट्स your want, क्या चाहते हो तुम? What's your want means what do you want, क्या चाहते हो? उसको बदबू आ रही थी जादूगर को उसमें से। You smell awful, तुम में से भयानक बदबू आ रही है। The wizard's voice was one of Jack's own favourite effects, जो जादूगर की आवाज होती वो जैक की अपनी पसंदीदा आवाज होती, कुछ अलग ही तरीके से जैक आवाज निकालता था जादूगर की आवाज को। He did it by scrunching up his face, वो इस आवाज को निकालता था अपने चेहरे को थोड़ा सिकुड़ा करके। And somehow whining through his eyes, अपनी आंखों में से विनिंग में शिकायत और गुस्सा करते हुए इस आवाज को निकालता था। Which felt for interval rheumy, उससे ऐसा लगता था कि जो आने वाला दर्द है, आने वाले जो परेशानी है र्यूमी, उसमें थोड़ा सा विराम मिल जाए, इस तरह से वो जादूगर की आवाज को निकालता था Jack. He felt being an old man suited him, उसको ऐसा महसूस होता था जैक को कि जो वृद्ध आदमी का जो किरदार है, सूटेड हिम, वो उस पर जचता है, वो उस पर अच्छा लगता है। I know it, Roger Skunk said, Roger Skunk बोला मैं जानता हूं मुझ में से बदबू आती है। And all the little animals run away from me, और सभी छोटे जानवर मुझसे दूर भाग जाते हैं। The enormous wise owl said you could help me, उस बड़े से बुद्धिमान उल्लू ने मुझसे कहा कि तुम मेरी सहायता कर सकते हो। ई, उसको परेशानी हो रही है बदबू में, तो वो उसने कहा ई अरे बैल ठीक है, मे बी हो सकता है मैं तुम्हारी सहायता कर दूं। कम ऑन इन, अंदर आ जाओ। Don't get too close, बहुत नजदीक मत आना मेरे।
Now inside, अब अंदर जो there were all these magic things, वहां जादुई चीजें थी। ऑल जम्बल्ड टुगेदर, सभी जादुई चीजें जम्बल्ड अस्त व्यस्त पड़ी हुई थी एक साथ ही, in a big dusty heap, एक बड़े से मिट्टी के ढेर पर। Because the wizard did not have any cleaning lady, क्योंकि जादूगर के घर में कोई साफ सफाई करने वाली महिला नहीं थी। वाई, जो ने पूछा क्यों, क्यों नहीं थी कोई महिला? Why? Because he was a wizard, क्योंकि वो जादूगर था। And a very old man, और वो एक बहुत ही, बहुत ज्यादा बूढ़ा व्यक्ति था, इसलिए कोई महिला नहीं थी उसके घर में। Will he die, क्या वो मर जाएगा? वो बहुत बड़ा बूढ़ा जादूगर है तो क्या वो मर जाएगा? जो ने पूछा। No, wizard do not die, wizard don't die, wizard कभी मरते नहीं है, जादूगर कभी नहीं मरते। Well he rummaged around and found, उसने रमिज्ड, रमिज्ड मीन्स तलाश किया, अपने चारों ओर तलाश किया, एंड फाउंड और पाया, an old stick called a magic band, एक पुरानी सी छड़ को ढूंढ लिया उसने, जिस छड़ को मैजिक बैंड, जादुई छड़ कहते हैं, उसको ढूंढा उसने। एंड आस्क्ड रोजर स्कंक, और रोजर स्कंक से पूछा, what he wanted to smell like, कैसी खुशबू चाहते हो तुम अपने आप में से, मुझे बताओ किस तरह की खुशबू चाहते हो। Roger thought and thought and said, Roger ने सोचा और सोचा और फिर कहा, रोजेज, गुलाब के जैसी खुशबू चाहता हूं मैं मुझ में से। Yes good, Joe said smugly, जो ने भी स्मगली मीन्स संतुष्टि से ध्यान लगाते हुए, जो ने भी स्मगली से, जो कहानी सुन रही थी तो उसने भी संतुष्टि से कहा हाँ अच्छा है, गुलाब की खुशबू अच्छी है। जैक फिक्स्ड हर, जैक ने उसको जड़वत कर दिया था, फिक्स कर दिया था कहानी सुनाते सुनाते, विद अ ट्रांस, एक नशे के साथ, लाइक गेज, जिस तरह से वो घूर रही थी, and chanted in the wizard's elderly irritable voice, और उसने मंत्र कहे, chanted, chanted in the wizard's elderly irritable voice, जादूगर की वृद्ध और परेशान कर देने वाली आवाज में, झुंझला देने वाली आवाज में उसने मंत्र बोले, तो उसकी बेटी क्या हो गई, जड़वत हो गई, उसको ध्यान से सुनने लगी, नशा सा आ गया उसकी बेटी को। और क्या जादू किया उसने, देखिए, abracadabra hocus poo Roger Skunk how do you do, roses roses pull an ear, Roger Skunk you never fear, bingo, ये हो गया जादू। तो उसने यहाँ पे जादू मंत्र पढ़ दिए हैं, ये मंत्र। और अब इन मंत्रों को पढ़ने के बाद जो के अंदर, सॉरी, रोजर के अंदर से अब गुलाब की खुशबू आने वाली है, तो उसकी मम्मी क्यों उस खुशबू को बदलवा देती है वापस से बदबू में, ये सब कुछ हम जानेंगे पार्ट सेकंड में। इसलिए आप बने रहिए मेरे साथ, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लिंक को दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलेंगे आपसे इसी वीडियो के पार्ट सेकंड में। Should wizard hit mommy part second लेकर के आऊंगा, इंतजार कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।